सिटी के बिंड बिंड पेवेलिन के लोकारपण अउसर पर आप सब का स्वागत है। हमारा परम सौभाग्या है कि आज इस लोकारपण अउसर पर हमें प्रेड़ना देने वर्चिवल माध्यम से उपस्तित हैं सवा सो करोड भारतवासियों के रदैस्त विकास पुरुष मानियवर प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी वगांधिनगर मर्चेत्र के सांसध इवं भारस सरकार के ग्रूह वसहकारिता मंतरी श्यमिजशाजी इस हैतियाशी गड़ी के प्रत्यक्ष साफसी गांधिनगर से बने हैं गुजरात राजय के मानेवर मुख्य मंतरी श्री श्रीमान वीजय भाहरूपानी जी पारस सरकार के रेल मंतरी श्री एश्वी निवैशना होने के बाद वो कई सौगात गुजरात के लोगों को देने वाले हैं वर्ड नगर के रिए खास तोर पर तैयारियां है इसके लावा ये भी जानकारी है कि विद्यूती कृत ब्रांड गेज लाइन का भी उधगाटन करने वाले हैं साथी साथ जानकारी ये भी आ रही है कि अलग-अलग तरीके से गुजरात के लोगों की सुवधाओं को बढ़ाने की कोशिश है गांधी नगा स्टेशन को आधुनिक बनाया जाएगा आधुनिक बनाने में 70 करोड रुपए लगे हैं आधुनिक हवाई आध्डे जैसी सुवधाएं होंगी विशुस्तर की सुवधाएं यहाँ पर मौझूद होंगी विशेश टिकेट बुकिंग काउंटर की योजना है दिव्यांगियों के लिए अलग से विशेश सुवधा दी जाएगी पार्टी लिफ्ट आध्णिकी सीडी आध्णिक discord की भी सुवधा होगी आध्णिक लाइटों को भी सापित किया जाएगा एक विशेश टार होटेल की भी सुवधा दी जा रही है तो पांच स्टार railway station के उदगाटन के अफसर पर किस तरह से इस railway station को कई ऐसी सुविधाओं से लेस किया गया है जो गुजरात के लिए एक बड़ी बात है और गुजरात के लोगों के लिए एक बड़ी सौगात से कम नहीं है पांच स्टार यानि पांच सितारा रेलवे स्टेशन होगा अभी तक आप होटेल्स के बारे में सुनते रहे हैं लेकिन रेलवे स्टेशन को भी किस तरह से फाइफ स्टार मॉडल पर खड़ा किया गया है उसकी एक बांगिया जब इस कारकरम के जरिये देखेंगे गुजरात के पीम गुजरात प्रधान मंत्री का वो गड़ जिसके लिए लगातार एक बड़ी पहचान और छाप उनकी वहां से रही है वो वहां से खुद चीफ मिनिस्टर रहे हैं और एक अलगी तरह का लगाओ उनका गुजरात से रहा है और ऐसे में आज वो अबसर है जब गुज रात के लोगों को कई सौगात देने वाले हैं और इन सौगातों के जो कारक्रम है ऑफिशल वो चल रहा है जिसमें प्रधान मंत्री शामिल हुए हैं इस कारक्रम में वर्चुली पांट स्टार होटेल रेलवे स्टेशन की जैसा आप देखेंगे ऐसा बनाया गया है जो पा अब कल बारी थी वारानसी के लोगों की उत्तर प्देश के वारानसी जहांसे प्रधान मंत्री खुँझ सानसन अध है उए लेकिन गुजरात से एक अलगी तरह का उनका लगाव है और क्या-क्या सावगात मिलने वाली है उसकी लगातन हम लिस्ट भी आपको दिखा रहे है कई परियोजनाओं का उद्गातन होना है और साथी साथ इस सौगात को मिलने का इंतजार गुजरात के लोग बहुत लंबे वक्त से कर रहे थे दुनिया के लिए तमाम तरह के जो लोगों के बीच वो अब गुजरात में होंगी इस बात की बस अब एलान होना ही बाकी है प्रदानमंत्री जी का संकल्प है कि रेलवे का विस्तार हो आधुनिक तक्नीक आए एवं जन मानस के जीवन में एक परिवर्तन आये जो दिखे जो लोगों को मैसूस हो इसी संकल्प को सिद्धी की और ले जाना हमारा कर्तव यह है रेल के विकास से राश्ट का विकास हो ऐसा माने प्रदानमंत्री जी का विजन है इसी कड़ी में पिछले साथ वर्षों में रेलवे में कई बड़े बड़े बड़ावाएं भारत में निर्मित और भारत में डिजाइन वंदे भारत एक्सप्रेस और तेजस ट्रेंज जैसी आधुनिक ट्रेंज जो कि आत्म निरवर भारत का एक मिसाल बन चुकी है दुनिया भर में इन ट्रेंज का नाम हुआ है रेल्वे को ग्रीन रेल्वे बनाने की रास्ते में बहुत सफलता मिली है Electrification बहुत अधिक मात्रा में हुआ है विशेशकर, COVID जैसी महामारी के समय में रेल्वे ने Oxygen Express के द्वारा जनता का सारती बना और गाव गाव तक घर घर तक Oxygen पहुँचाई देश के कोने कोने में ऑक्सिजन पहुंचाई किसान रेल ने अन्य दाताओं की उपज को खेट से थाली तक पहुंचाया इसमें मेरे वरिष्ट मित्र श्री पीउश जी गोयल जी का महत्पूर्ण योगदान रहा है उनको भी मैं धन्यवाद देता हूँ और आज हमारा सौभाग्य है कि प्रदान मंत्री जी की विजनरी लीडर्शिप और मार्ग दर्शन में भारती रेल के इतियास में एक सुनारा अध्याज जुड़ रहा है ये जो जिस बिल्डिंग में आज हम अभी बैठे हैं गांधी नगर कैपिटल रेलवे स्टेशन की ये भव्य इमारत आज भारत के एस्पिरेशन का जीवन तुदारण है प्रदान मंत्री जी के विजन का मूर्त रूप है आज मैसाना वरेठा लाइन को ब्राड गेज में कम्प्लीट किया गया इसका इलेक्रिफिकेशन भी कम्प्लीट हुआ है आज माने प्रदान मंत्री जी इन प्रकल्पों का भी लोकारपन करेंगे गांधी नगर कैपिटल से लेकर वारानसी सुपरफास्ट एक्सप्रेस और गांधी नगर कैपिटल और वरेठा के बीच एक जनता के लिए अती महत पून मेमू सेवा का भी माने प्रदान मंत्री जी द्वारा हरी जंडी दिखा कर शुबारंब किया जा रहा है गुजरात के बहुमिकी विकास के लिए इन प्रकल्पों की प्रमुक भूमिका रहेगी आज के इस गरिमा पून और एतियासिक समारों में एक बार फिर से मैं माने प्रदान मंत्री जी एवम सभी अतिती गणों का अर्दे से स्वागत करता हूँ दन्यवाद नमस्कार दरसल पीपा राव सेक्शन के विद्धिती करण की भी शुरुआत करेंगे आज प्रदान मंत्री साथी साथ गांधी नगर राजधानी वारणसी सुपर फास एक्स्प्रिस को हरी जंडी दिखाएंगे इसके अलावा और भी कई कारकरम हैं जिसमें गांधी नगर राजधानी और वरेठा के बीच M.E.M.U. ट्रेन को भी वो हरी जंडी दिखाएंगे साथी एक और जो जानकारी है